जोगल प्रबर करमाने जो हमें आपको दिखाई दे रहा है इसको तो कोई जूट कह रहा है जैसे भगवान संकर कहते हैं अमा काओं मैं अनभव अपना असत्य हरी भजन जगत सब तो इसको तो कोई जूट कह रहा है सपना कह रहा है अब कोई इसको सत्य कह रहा है दिखा हम आप सप्षत्य कह रहे हैं अब भगवान संकर इसको सपना कह रहे हैं और कोई इसको कहता है भाईया यह न सत्य है न जूड़ जायों कह लिए कि सत्य भी है और जूड़ भी है तिन तरह एक लोग हैं एक लोग इसको सत्य मान रहे हैं जैसे हम आप और जो सादक हैं जो भक्त हैं वो इसको जूड़ मान रहे हैं अक्तिसरे ऐसे भी हैं कि वहिया सत्य भी है और जूटा भी है क्यों कि दिखाई दे रहा है कैसे कह दे जूट रहता नहीं है इसलिए कैसे कह दे सत्य तो सत्य भी है और जूटा भी है तीन तरह के लोग हुए एक जो इसको सत्य मान रहे हैं और एक जो जूट मान रहे हैं और एक वो सत्त और जूट दोन मानने हैं। तो गोश्वामी जी कहते हैं को कह सत्त जूट कहा कोई अजुगल प्रवरकरी माने अद्पुल सिदास पर हरे तीन भ्रह्म सो आपन पहंचाने। गोश्वामी जी के दिश्म में क्या है कि तीनों भ्रह्म हैं। और इन तीनों भ्रह्मों को जो ट्याग देता है। वह अपने को पहँचान देता है। जो दिखाई दे रहा है ये भी सत्त नहीं है। दूर भी नहीं है तो न सत्य है न जूट है फिर क्या है इन तीनों को जो पंत्या कर दे तीनों ये भ्रह्म है वास्तिक्ता नहीं है ये तीनों भ्रह्म है न सत्य है न जूट है और न जूट और सत्य है बल्कि क्या है ये तीनों भ्रह्म है प्रमार देख लो कहते गो गो चरल तक जहामन जाई सो सब जानेव माया फिर सत्य क्या है तो कहते हैं जो तीनों को बाद कर दें इन तीनों की न सुने और अपने स्वरूप को देखें सो पेंचान जाएगा कि मैं कौहूँ कोव का सत्य जूट का है कोव जुगल प्रवल कर्माने तुलसिदास परिहरेत कीन भ्रह्म सो आपन पेंचान और हमें आपका हमारा आपका लख्ष क्या है हमारा आपका लख्ष है अपने को जाना हम कौन है ये सब से बड़ा प्रस्न है और इसी के लिए एक बार स्वामी गुरु के पास पहुंचते हैं और कहते हैं कि महाराज दरबाजा खुरो गुरुज कहते हैं कौन है तो गुरुज कहते हैं बगवन मैं यही जानने आया हूं मैं कौन है कहने का विशाय ये है कि जब इतने बड़े स्थन्त मन इसी इसी चक्कर में भूम रहे हैं तो हमारे आपकी जिल्दी क्या है हमारे आपका भी जीमन का एक लक्षे है कि मैं कौन है तो कहते हैं कैसे जानोंगे ऐसे जानोंगे ये तीनों भ्रह्म का बिनास हो जाए ये तीनों का भ्रह्म हो जाए इसके बाद जो जूट को भी जान रहा है जो सत्र को भी जान रहा है और जो सत्र में जो जान रहा है जो तीनों अवस्थाओं में हाजिर नाजर है जिसका कभी ना तू आना जाना है ना कभी जन्म है ना म्रत्व है वो तू है और वो उसको पहँचानने के लिए इन तीनों नहों और तू हो तो जान जाएगा कि मैं कौन है कैसे जाने कैसे जाने, जैसे ऐसे जाने, कि जैसे हम आप इस जागर्त को खो बैठते हैं स्वपन में, स्वपन को खो बैठते हैं नीन में, तो तीनों खो जाते हैं, जागर्त भी खो जाता है, स्वपन भी खो जाता है, और सुपन भी खो जाता है, लेकिन इन तीनों में ना वो खोता है जो इन तीनों को जान रहा है, जो कहता है कि मैंने सपना ऐसा देखा, मैं ऐसी नीज में गया, और मैं यह हूँ, मैं यह देख रहा हूँ, वो बेक्ती तीनों हैं, जैसे थोड़े के लिए, आपके पास एक अंगूठी है, अंगूठी सामने हैं आपको, अब आप सुनार के प जगल करके अब हमें एक ठो जो है, इस मनत्षनी बना दू, तो इसने उसको मिटा रा, तपाया और नत्षनी बना दू, अब फिर गया उनका भाईया, इस नत्षनी को हटा करके, हमें नाक का तील बना दू, तीन बन गये, अंगूठी बना, बाला बना, लेकिन तीनों बनन परमातम ने सबना दियाए लेकिन सोना, तो सोने आजन नाजr रहता नहीं। नो का dif," जो कह रहा है?" उसके अंदर कौन शपा जो कह रहा है, जो तीनों अस्तों को जान रहा है, वो है सोना, क्योंकि सोना अंगुठी बना था, तब भी सोना हाजर था, जब बारा बना तब भी सोना हाजर था, और जब कीर बना तब भी सोना हाजर था, तो सत्त क्या हुआ, जो तीनों कालों में र सब्सक्राइब, कभी सब्सक्राइब, आत्मा अफ रहां पर j Christmas सपन चैनररर thatई, भ Snा तनरर ये सप्कर आत्मामीें से अंगूठी का है, वो कहता है मैं अंगूठी हूँ जब कि हो सोना सत् न है उसमें मैं सोना अब बना Factory ऑस तिह तिह हमारा बनाऊपे है ये बना उटी है ये बनाऊपी है से इसमें जो सोने की तरह है वो है आत्मा और वो तू है तो एक ऐसी दसा हो कि ना उठी उठी हो ना बाला हो और ना कीर हो और सोना हो तो जान जाएगा कि मैं सोना हूँ यह है अपना सोनी किसी तरह से जाने कि जहां हमारा जागर्त को हम विदा कर देते हैं स्वपने की याद से स्वप्न को बितीद करते हैं बिदा कर देते हैं गेहनीम में एक ऐसी अवस्था भी आए कि तीनों नहुं और तुम हो ना जागर्थ हो ना स्वप्न हो ना शोसब्त हो वो ऐसे आए बस उसको जहां आप सो जाते हो तो वहां सोना नहीं है जागरत चला गया सुपने चला गया सुपने चला गया सुपने चला गया अब सुपने क्या होता है कि हम सो जाते हैं नहां में यह पता रहता है कहा है तो बस उसका जागरान हो और यह कीनों ना हो वो है अवस्ता समाधी की, जैसे हम जाग्रत से स्वपन में जाते हैं, स्वपन से सुपन जाते हैं, और एक अवस्ता और है उन्ची उसकी बार, समाधी, समाध्य में क्या होता है कि समाध्य में पेवर सोना रहता है नम वहां बाला है नम वहां मूठी है और नम वहां कील है सोना ही सोना ऐसा होता है कि नहीं होता है सोना में एक ऐसी अवस्तर ही आती है सोना लेकिन सोना जब होता है तब उसको होस नहीं रहता है जब वो जागता है कि अपने को उचित बाता है ब्रह्म ये है जब सोने के स्थित्याती है तब हम आपको आप होस नहीं रहता है और होस रहे चेतना रहे तब आप समझेंगे कि वो सोने में कितनी तागत है कितना बिराथ है, अचा वो सोना जो है, वो सब सोनों में सोना है के लिए सोना, कितना बिराथ होगा सोना, और अंगुठी कितनी है, और सोना कितना है, घड़ा में जो मिट्टी है, वो ब्यापक है, हर घड़ में मिट्टी है, और घड़ा सिर्फ घड़ा बर है, और घड़ा म इसके पीछे बिजली है कि नहीं, अब बिजली ब्यापक है, सब घरों में हैं नहीं, ऐसे हमारे पीछे जो सोना रूपी आत्मा है, सोना रूपी परमात्मा है, वो बिराट है, तो हमें करना क्या है, हमें भजन के मात्यम से, जिस बिन उपर हम सो जाते हैं, सब कुछ खो जात है लेकिन हम भी खो जाते हैं बस दुर्भागी है हम ना खोएं चेट अच्छा देखो दूसरी बात दिया आप देखो कि चेटना कमी खोती क्यों यह खो गई होती तो कैसे आप बताते हैं गही ने हम चले आज बहुत अच्छी नीज आई इसका मदलब है कि आप महां जाग र आत्मा नहीं सोती है अब हम आत्मा है बने है जागरत बना है सुप्ण बना है सुप्ण जैसे रजत शीव माभाद्जिम जथा भान करबार जिदे मरिखात्यों काल्म अब भ्रह्म नसके को उटाए मतलब सीपी में चांदी दिखाए रही है सीपी को सीपी नहीं दिखाए दे रही है सीपी को क्या दिखाए रही है चांदी हमें तो में यह दिखाए दे रहा है जबकि वास्तिक्ता क्या है वास्तिक्ता है इसमें आत्मा लेकिन आत्मा नहीं दिखाया है आत्मा में जो बना वो दिखाए दे रहा है वास्तिक्ता है बालू, लेकिन अपने को देख रही है पानी, हम अपने को देह देख रहे हैं, हम अपने को आत्मा नहीं देख रहे हैं, जब तुम आत्मा हो, असली है आत्मा और नकली है, यह बना हुआ है, जैसे सूर का पृत्विम बना, तो जिससे पृत्विम बना, असली वो है, और जो वो बना है वो नकली है लेकिन प्रितिवम्म अपने को सुर मान रहा है बस यह दुख्रा बात है वह अपने को मैं मान रहा है जबकि वो मैं नहीं है वो बना हुआ है मैं तो उसका वू है, तो कहने का भाव मारा ये है कि हमें आपको जीवन में आत्मा का बोद करना है, तो स्वामी जी कहते हैं कोव कहा सत्त, जूट कहा कोव, जुगल प्रवल करिमाने, अत्पुल सिदास पर हरे तीन भ्रम सो आपन पहंचाने, जो व्यक्ति इन तीनों भ्रमो का निवारान कर देगा, जैसे मालिये, कि लकडी रसी पढ़िये, साप का भ्रम हो रहा है, तो क्या है, लकडी अपने को साप देख रही है, ऐसे ही ये आत्मा अपने को देह देख रहा है, अपने को इस्त्री देख रहा है, अपने को लड़का देख रहा है, अपने को पु कुछ नहीं है तो कहने का वैसा हमारा यह है कि हम उस आत्मा की गहराई में इनको बाद करते हुए अच्छा और देखो तारीव की बात यह है कि तारीव की बात यह है कि रोजाना में टरते हैं रोजाना क्रिया होती है लेकिन हमारे भी होशी में होती है जैसे माली यहां भगवान बैखे हैं अब कोई दर्वाजे में आया अब आप ने इस ना लगा दिया सोने का अब इसको यहां आप ले आओ खूब सतंग हो रहा है अच्छा और इसके बाद जो है उसको माहा ले कुछ ने जबकि यहां से गया है लेकिन होस में नहीं गया भी होस हो गया है ऐसे हम जहां जाते हैं सोने में जाते हैं हम आप आत्मा में जाते हैं हम आप उस परमात्मा में लीन होते हैं लेकिन हम आप जाते हैं एक बार चेतना बनी रहे, जागरत बना रहे, चेतना का भान रहे और ये सब नहों तब आप अपने को बिराश समझे, आपको बिदी बता दीजिए, हाँ वो बिदी बस बस यही है, एक ही राश्ता है कि बाहरी मते घ्रत हो रहे, सिक्ताते बर्व तेल अब भीन भरी भजन न भाउत रहे ये सद्धान्त अपर अर्थाद भग्वान के भजन में भग्वान के चिंतन में डूकते चले जाओ लेकिन होस नक्होने पाए जैसे इसलिए नहीं, इसलिए कि महां तक जैसे पहुंचना चाहिए वैसे आप नहीं पहुंचबा रहें। विदी है उसकी। क्या है। विदी ऐसा है। वो साम लिखते हैं करमुखते बहुत तक जपए। अत्वा नाम जीहिजप जान योगी परमारती प्रपंच व्योगी ब्रम्व सुख़ई अनुभवई अनुपा अकथ अनामे नामे नरूपा वैसा है। लेकिन जाना चाहिए। पहली बात तो हम चाहें तब रास्ता है। अचाहें ही नहीं तो क्या है। जाना चाहें गूड़गत जेव। क्या करें। नाम जीहिजप जाने तेव। जीहिजी का मतलब क्या है। जीहिजी का मतलब है चेतना से। आत्मा से। और हम आप ऐसे बचते हैं। हम आप माला से जप रहें। हम आप मुख से जप रहें। तो कहते हैं पहले तो महला ही जपना है इसके बाद महलावमुक्को रखने ना है कहते हैं करमुक्तेबहुत तके जपने अस्वां साहब एलाको देखिए जब हमें आपको छट में चढ़ना हो तो पहली दर्जास्चीडी चणा अनिवार है फिर चढ़ करके छोड़ना भी अन आप हम हम इसे पकड़ी है, मालई को पकड़ है, जीवन चला गया अपना लागी थूझ ठूड़ रहा है, और चढ़ना चाहते हैं और चड़ना चाहते हैं, और फिर प्यारे पहली सीडी चढ़ चुगा, फोल उसको, तो पहली सीडी क्या है? कर मुक ये पहले चीड़ी है कर से और मुक से और ये सब कर मुक ते बहुत कर को साजा को इससा को अठिश का जिस ने मुक से जब चुकलका माल endeavors की टोन को तो फिर स्वासा मिगए अठिशत ओंद की माला बना लए उस माला में क्या होता है उस माला में गुरिया होती है और हर गुरिया में हमारा राम निकलता है नहीं जलता है ऐसे हर स्वासा में राम निकले यह जागरन कैसे जागेंगे ऐसे जागेंगे और यह आप केवल माला हाथ में लेऊगे और मुख से कहोगे तो थोज दिन में सो ज पाते हैं जब कि हमें और बढ़ना है इसलिए जब नीन आने लगे जब ते जब तो फिर दख दिए फिर स्वासा में आजाओ क्यों इसलिए कि एक समय को आएगा कि तुमारा हाथ नहीं चलेगा क्योंकि नीन आगई अपका चलेगा हां नीन आगई तो मुख्या चलेगा लेकिन स्वासा बराबर चलेगा जन्म से लेकर मिट्ट तक नीन से सोने और नीन में भी वो बराबर तो उस मारा को पकड़ लो जो बराबर चल रही है तो फिर क्या करो हर स्वास सा में पहले तो पहले आप उसका बाद लगा hour करये पहले तो मारा जबे मूख से कहिए और जब झाल अर्चने का मन हो जाए नीन आने लगे भी अनदे को रर्खेंगा अंभ स्वासा में आजाओ ओए पिर स्वांसा में आप निरंतर, राम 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 राम, जैसे स्वांसा आए, राम राम राम, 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 रा आपको मुख साल रहे है कि अलशक कहा और है लेर कहां सह रहे है कि है जहाने का लुगा है कि इस जहां । फेमल भी रहे है तो स्वासा आ से लेरे मुख से पहुंचो धन्य धनुण और हाथ से और मुख से पहुंचोगे तो सो जाओ और स्वांसा से पहुंचोगे तो जाते हुँ चले जाओ वो रास्ता है जाने का जैसे नदी में पुल बना हो आराम से नदी में तैरना मुश्किल है और यह पुल बना हो तो यह जो स्वाशा है यह हमारा पुल है एक तरफ दे है और एक तरफ आत्मा है और बीच मेरे स्वाशा चल रही है और स्वाशा तोटी तो पुल तोटा तो इसे स्वाशा रूपी पुल में बैढ़ जाओ कि ने ले लो इसको तुम आपने आप हूं, वहां तक झेड़े घीर, जेड़े झेड़े, और यह बना हो, यहां से वहां तक जाना हो, तो साधार बांदर भी, साधार चीटी भी यहां से वहां पहुँच जाएगी, कितना भी कैसा भी बेक्टे हो, और स्वासा का सहरा पकड़ ले तो वहारे पहुंच जाएगा तो फिर क्या है कि करमुक्तेबव तक जपे अस्वासा बिरला को हुए इसके बाद स्वासा तज जब उससे भी आप पूप जाएं फिर क्योंकि आप निरंतर नहीं कर सकते ना हाथ से निरंतर कर सकते हैं ना मुक्ते निरंतर कर सकते हैं और ना स्वासा से निरंतर कर सकते हैं एक समय क्सीमा है निरंतर ऐसे हो निरंतर ऐसे हो कि बस स्वासा के भी छोड़ दो करमुक्ते बहुत तक जपे अस्वासा बिरला कोई अस्वांसा तज नेनन जप है, नेनन का मतलब है कि उसको देखो, किसको बस देखो, देखने का मतलब है कि जागते रहो, जो कुछ होता है सो नहीं, जो कुछ होता है उसको देखो, कैसे, जैसे बैठें आप देख रहे हैं हमें, आइसे वहाँ बैठ करके स्वांसा को देखो, जो कुछ भी दिखाई देता है देखो उसको बस क्या दिखाई देता है हो सकता है तुम्हें आकाज दिखाई दे जाए हो सकता है तुम्हें भूर दिखाई दे जाए हो सकता है तुम्हें घर दिखाई दे जाए देखो चुप चाप करमुक्ते बहुत तक जप है स्वासा बिल्ला को है और स्वासा तक नैनन जप है नैनन का मतलब है कि होस पूरवक देखो बस जब ना छोण फिर क्या होगा कि देखत देखत ऐसा देख मिठ जाए जुग्दा रह जाए बस पहुँच गे देखने का मतलब है कि आप छट पर पहुँच गए देखने का मतलब अच्छा देखना आपक बंद नहीं होता धान में ना यह देखना बंद हो जाता तो सपना कैसे देखते आप देखना बंद हो जाता तो नीन को कैसे देखते आप देखना आपका सुभाविक गुण है आत्मा का सुभाविक गुण है देखना और जो देखना है वही परमात्मा का सुरूप वही आत्मा का सुरूप और उसी को हम बिसर जाते हैं तो हमें चेत्ना को जगाना है होस को जगाना है और जब कि वास्तिता ये हैं कि होस बराबर जागता ही रहता है तो हमें करना क्या है करमुक्ते बहुतक जपैर स्वासाब डिलिला को अस्वासाा तजे नैनन जपैर सो सिध सादत ऊचिध हो जाएगा जिसने देखना शुरू कर दिया बस बैठे रहो देखते रहो जो कुछ होता है होने दो बस क्योंकि जो देखा जाएगा वो एक दिन एक समय सत्र आ जाएगा जैसे आपने लकडी को साब देखा अब आप देखो देखने का मतलब ये है कि वहाँ आप कल्पना से रहत हो जाओ कुछ सोंचो नहीं जो कुछ होता है होने दो ये मत सोंचो कुछ भी सोंच नहीं बस साब दो जैसे हमारे आप यहां सलसंग हो रहा है और ये बिटी आप शुक्प बैढ जाए और यहां को सब देखती ने न जा रहा करें न कुछ तो ये सब जान जाएगी ऐसे वो जानने वाला बैठा हुआ और यह तुम हो लेकि तुम्हें घोस नहीं रहता तो करना क्या है हमें चुप चाप भुश करके इस कमरे में बैठ जाना है बिल्कुत जैसे उदार आता है आपने देखा होगा कि बिल्ली जब चुप को पगड़ती है तो जरासा चुपा की आठ आई तो पुरंट अटेक करती हुआ और ऐसे बिल्कुत बगवा भगत बेनी बैठी है कुछ नहीं जानते तो ऐसे हमारे आपके अंदर आप बिल्ली बन जाओ और कोई भी विचार आए खोला तो सब कुछ बस हो गया कि बस संकर संकर रहे गए तो कहने का वेशा है हमारा यह है कि हम आप बस उसको देखते रहें यह हाँ यह बता रहे थे कि जैसे आपने लकडी में साब दिखा जे रहा है तो आप कैसे उस लकडी को आप सत्त पर पहुंचोगी देखने बाद और असली पाजाए हो जबकि है असली वो रस्टी रस्टी अपने को साब देख रहे है आइसे आत्मा अपने को जागरत देख रहा है असली आत्मा यह ब्रह्म है तो कैसे जाता है ब्रह्म कि हम आग गडा करके बस बैठे बर रहें तो वो जो सांप दिखाए दे रहा है वो खतम हो जाएगा आटोमेटिक रसी जलग जाएगी ऐसे ही आप बिचार ना करें महां केवल बैठे रहें, बैठे रहें, बस बैठे रहें तो सारा का सारा ये जो है नकली, ये भ्रम जो सांप दिखाए दे रहा है, संसार दिखाए दे रहा है, यह सब सरग जाएगा, और आप खड़को जाओगे, क्योंकि आप से ही सब वो बन रहा है, लकड़ी सत्य है, रस्ती सत्य है, और सांप भ्रांती है, यह संसार, जागर, पप्र, यह भ्रांती है, सत्य है आत्मा, एक कुछ नहीं है असली है आत्मा असली यह एक परमात्मा असली है एक ब्रह्म, जो दिखाई दे रहा है ये सब नकली, ये ब्रह्म है, जैसे आप सूर देख रहे हैं, सूर ऐसा लगता है कि पूरा ते प्रस्चन जा रहा है, तो असली है कि नकली? असली नहीं है, असली क्या है? असली ये है कि न सूर नहीं कहीं जा रहा है न कहीं आ रहा है, है ब्रह्म की नहीं ब्रह्म? इसी तरह से संसार में हम आप बैते हैं, दिखाई दिरा ऐसा, लेकिन ऐसा है नहीं है, ये सब का सब नकली है, असली तो तुमारा सुरूप है, और वो है जग पेकन तुम देखना रहे हैं, लेकिन हम अपने को दीखने वाले मान रहे हैं, दीखने वाले मान रहे हैं, तो कह अन्हाम मुक्षिकरद्वारा और इसलिए इसको बड़े भाग कहा गया है कि ऐसा समझ करके ऐसा जान करके आपने शुरूप का दर्स्तन करें मम दर्सन हलपरम उपा अजीव पावलि सहस्तरूपा फिर महा क्या मिलेगा आपको सहस्त मिलेगा अभिनासी इस्वर अंस जीव अ अभिनासी चेतन अमल शहस्तरूप्राशा यह सत्य सत्य जबकि हम आप इसको सत्य मांगार अप मिलेगे 조र्ण आपने और जानकारी है जब कि आप अपने को दिरावर्णत पाएं लेकिन वो कहां भगा जहां वो काल नहीं जा सकता, जैसे आप महां पर पहुंद गहें तो फिर आपका काल, तीन काल में आपको कोई कुछ बिगाज नहीं सकता, बोलब लिंदावन भाहिदाल की, जैए!